खबर मध्य प्रदेश की रिवाजिले से हैं जहां राजे सोनी पर गगेउ जनपर की 38 ग्राम पंचायतों में अवैधानिक तरीके से लगभग 13 करोड रुपए के ग्रामील विकास की रासी को शिवसक्ती ट्रेडर्स और अन्ने से 60 गाट कर सरपंच सचिवों के सहयोग से गल आश्ट दी भी लगाई गई है राजे सोनी ने अब तक कोई भी दस्तावेज पिछले तीन वर्स से जनपत गगेउ को प्रभार में नहीं दिये हैं और सब दबा कर बैठा है इसलिए उसे जमानत का लाब ना मिले और पुलिसिस से पोश्ट आचकर कम्प्यूटर के साथ सम पूरे मामले का खुलासा हुआ था और फरार कम्प्यूटर ओप्रेटर राजे सोनी को एक दिन पहले सिविल लाइन पुलिस ने कोट के पास से गिरफतार किया है आईए आपको सुनाते हैं पूरे मामले को लेकर पूरे सदिक्षा कौरार टी आई कारिकरतार का क्या कहना है रीवा दिले के गंगेवो जन्तपत अंतरगत एक कराधान घोटाला हुआ था जिसमें 38 ग्राम पंचायतों में कराधान चुधाने बिक्तायों की परफार्वाट की राजी में बंदरवाट हुआ था और उसको लेकरके तीन लोगों के उपर F.I.R. दर्ज हुई थी जिसमे से राजे सोनी वहां के निलंबित लिपिक हैं और नागें सिंग सिवसक्ति के प्रोपाइटर वहां की ग्राम रोजगार सहाएक थी इन में से एक प्रतिभाह सिंग को गरिफतार कर उन्हें चार महीने तक जेल में रखा गया था इसके बाद उनकी जमानत हुई थी अभी हा है कोड के पास में वहां पर राजे सोनी को सिविल लाइन पूलिस के द्वारा ग्रिफतार किया गया है और अपरात प्रमांग 470 बटा 2020 धारा 409 420 आईटी एक्ट की धारा 66C 66D और 12V IPC की और 34 प्रकार से कंभीर धाराओं में मामला इनको परदार्श था तेरा करोल से धिक गवन का इनको पर आरोग था और इसमें जो एडिशनल एसपी है माउगंज के स्री वीवेक लाल जी उनका बहुत महत्पूर्ण योगदान रहा है और उन्हीं से इनने संपर किया और प्रुण के बारे में जो लोकेशन जी उन्हों इसमें मदद की है और इस तरह से यह महत इस रिमांड में लिया जाना अवश्यक है क्योंकि इसमें 66 66 D जो आटी एक्ट की लगी हुई है इसमें कंप्यूटर किया जाना चाहिए तभी उसमें सचाही सामने आएगी और साथ में इसमें जो एक अन्य महत्पूर्ण बात है कि इन्होंने प्रभार अभी तक नहीं दि कि गई है और में वांचित थे कल सुचना पर उनको राउंड अप किया गया है अभी उनके और पूस्ताष भी कि जा रही है और अन्य डिपार्टमेंट जहां से भी उनका पूरा मेंटर था जो दस्तावेज अगर नहीं बिलें तो उसका भी परेक्शन किया रहा है और उनक अभी नेले पेश किया गया है और वेचना अभी प्रक्रण की जारी है इसका सुपर्विजन एडिसन स्पी मोगन जोरा किया रहा है कल जब सुचना मिली थी शहर में उनकी पस्तेसी देखी गई है तो ततकाल सिविलाइन थाना ने अपने भूमिकाने भाई एक्टिवली और वहां उसको रौंड अप किया है और इसके पशाद मनगमा थाना को सुपर्विजन को किया गया है यह मैटर 2020 का है जिसमें विदीबत जाच की गई थी जिलाब परशासन दोरा और उनके दोरा पत्राचार करने के पशाद रकन पंजीबत किया गया था और उसके पशाद विजना के दौरान अनिसमें आरुपियों कर्फतारी की जा चुकिए इनके अभी गर्फतारी शेष जो कल की गई है अब इंसे पूस्ताच की जा रही है और उसके पशाद ही आपको लोग अपडेट करेंगे हैं इनके पर रिवार्ड भी था पांच और रुपे का